नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि जो तेल है और जो प्राकृतिक गैस है उनकी कीमतों में लगातार बढ़ोतरी हो रही है, तो क्या कारण है ये जो बढ़ोतरी हो रही है उसका हम जानेंगे। साथ ही साथ जो यूएस ने बैन लगाया है रशिया के ऑयल के ऊपर, तो क्या इससे भारत को कोई फर्क पड़ने वाला है और भारत को फर्क पड़ेगा तो कितना भी फर्क पड़ेगा, और साथ ही साथ रशिया को ये जो बैन लगाया गया है तो रशिया को इससे कितना ज़्यादा प्रभाव होगा, तो ये सारी बातें जो है हम आज की इस वीडियो में कवर करेंगे। पीडीएफ के लिए आप लोगों को इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन दे देता हूँ कि पीडीएफ जो है वो आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। क्लियर? तो आज के अपनी इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए, अमेरिका ने कहा है कि रूसी तेल और जो भी रूस से जो प्राकृतिक गैस है, कोयला है, उनके इंपोर्ट के ऊपर बैन लगा दिया है अमेरिका ने। अब इससे कितना ज़्यादा प्रभाव पड़ने वाला है, अभी थोड़ा सा अपने आप को शांत रखिए, सारी चीज़ें कवर हो जाएंगी, हम उनको देखेंगे। चलिए, अब इस कदम का क्या मतलब, क्यों उठाया गया है ये कदम? तो आपको पता है कि रूस और यूक्रेन के बीच में जैसे युद्ध चल रहा है, तो अमेरिका एक तरीके से रूस को बोल रहा है कि ये वॉर क्रिमिनल है, यानी व्लादिमीर putin जो रूस के जो प्रेसिडेंट हैं, बोला जा रहा है कि ये वॉर क्रिमिनल है। वॉर क्रिमिनल का मतलब है कि ये युद्ध शुरू करने वाला इंसान है। तो यहाँ पर इनको सबक सिखाने के लिए, रूस को सबक सिखाने के लिए अमेरिका कह रहा है कि इनके ऊपर सैंक्शन लगाए जाए। बहुत सारे ऑलरेडी सैंक्शन लगाए जा चुके हैं। अब यहाँ पर क्या किया जा रहा है, रूस के तेल के ऊपर भी प्रतिबंध लगा दिया गया है, ताकि अगर रूस का तेल जो है, यानी जो प्राकृतिक तेल है, इसका Crude Oil है, प्राकृतिक गैस, अगर ये बाहर बिकेगी नहीं तो रूस के ऊपर मतलब कि कहें कि एक बर्डन बढ़ जाएगा। ये यहाँ दूसरे देशों के पास अगर तेल नहीं बेच पाएगा तो इसके पास इनकम जनरेट नहीं होगी। तो कहीं ना कहीं ये अमेरिका करने की कोशिश कर रहा है। खुद सीधे तौर पर तो ये आएगा नहीं सामने लड़ने रूस से, लेकिन हाँ सैंक्शन सैंक्शन खेल सकता है ये, और वो खेल भी रहा है। चलिए, अब ये जैसे घोषणा की गई है, इससे क्या हुआ है कि भाई रूस के जो जो भी Crude Oil है, जो भी प्राकृतिक गैस है, इससे क्या फर्क पड़ा? इससे ये फर्क पड़ा कि जो कीमतें हैं तेल की, वो चौदह सालों में अब तक के अपने सबसे हाईएस्ट लेवल पर पहुंच चुकी है। आप यहाँ पे देखेंगे ना, ब्रेंट क्रूड फ्यूचर 139.13 अमेरिकी डॉलर, यानी एक बैरल जो एक बैरल की जो कीमत है, तेल तेल की जो कीमत है एक बैरल की, वो हो गई है लगभग लगभग 140 डॉलर, 140 डॉलर। तो यहां पर देख रहे हो कि कीमत बहुत ज्यादा हाई होती जा रही है। अब यहां पर आपको ध्यान रखना है कि एक ब्रेंट Crude Oil ये एक बेंचमार्क है, जैसे कि ब्रांड समझो इसको, जैसे यूरो जो रशिया का है जो ऑयल है उसको यूराल, यूराल Crude Oil कहते हैं, ये ब्रांड Crude Oil है। तो यहाँ पर हर एक ऑयल का एक ब्रांड है। तो यहाँ पर मैंने आप लोगों को एक एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे दी है, इसको ध्यान रखना। अभी समझो आ, इससे जो लगाया गया है, ये जो टारगेट किया जा रहा है रशिया की एनर्जी के ऊपर, इससे क्या-क्या प्रभाव पड़ेगा एक बार ये समझ लेते हैं। पहले तो समझो कि रशिया क्या इतना ज़्यादा तेल प्रोड्यूस करता है कि क्या उसके ऊपर ऐसे रेस्ट्रिक्शन लगा देने से उसके ऊपर प्रभाव पड़ेगा? डेफिनेटली भाई। देखो रशिया दुनिया का सबसे बड़ा तीसरा, तीसरा सबसे बड़ा प्रोड्यूसर है, तेल प्रोड्यूसर है, मतलब प्रोड्यूस करता है इतना तेल। आ, पहले नंबर पे कौन है? सऊदी अरेबिया, दूसरे नंबर पे है संयुक्त राज्य अमेरिका, फिर आता है रशिया। और पेरिस में एक इंटर गवर्नमेंटल एक एजेंसी है जिसका नाम है इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। इसने एक रिपोर्ट निकाली और इस रिपोर्ट में इसने कहा कि जनवरी 2022 में रूस कुल तेल का उत्पादन यानी जो प्रोड्यूस कर रहा है वो 11.3 मिलियन बैरल प्रतिदिन कर रहा है, यानी जिसमें से 10 मिलियन बैरल प्रतिदिन कच्चा तेल है यानी Crude Oil है। ध्यान से सुनना इन्होंने क्या बोला, बहुत ज्यादा है ये कि रशिया एक दिन में कितना तेल प्रोड्यूस कर रहा है, 11.3 मिलियन, 3 मिलियन बैरल प्रतिदिन, और इसमें से Crude Oil कितना है, 10 मिलियन बैरल प्रतिदिन का ये जो Crude Oil जो है वो यहाँ से निकाल रहा है। बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। अभी आपको जानकर हैरानी होगी कि रशिया इससे कमाई कितनी कर रहा है। चलिए अभी यहाँ पर आते हैं कि ये जो कच्चे तेल, कच्चा और तेल उत्पादकों पे विश्व का सबसे बड़ा निर्यातक कौन है, एक यानी कि इंपोर्टर एक्सपोर्टर कौन है, इसके बारे में जानते हैं। देखिए रूस जो है कच्चे और तेल उत्पादक में एक क्रूड और ऑयल प्रोडक्ट में दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर है। ध्यान रखना, ये Crude Oil भी बेच रहा है, साथ ही साथ ऑयल प्रोडक्ट भी बेच रहा है। ये दो चीजें मिलाकर दुनिया का सबसे बड़ा एक्सपोर्टर कौन है, रूस है, जिस, जिसने दिसंबर 2021 में 7.8 मिलियन बैरल पर डे तेल को शिपिंग की थी। ये हो गया। और अगर Crude Oil की बात करें, सिर्फ और सिर्फ Crude Oil ये कितना मतलब कि सप्लायर है, तो Crude Oil के मामले में रशिया जो है वो दूसरे नंबर पे आता है, पहले नंबर पे सऊदी अरब आता है। क्लियर। लेकिन crude oil plus oil product कर दूं तो यहां पर ये सब नंबर वन पे आ जाएगा रशिया। अब यहाँ पर बात करें प्राकृतिक जो नेचुरल गैस होती है, इसके बारे में बात कर लेते हैं। देखिए रशिया जो है प्राकृतिक गैस का भी एक प्रमुख एक एक्सपोर्टर है। आपको जानकर हैरानी होगी कि जो भी ये यूरोप के जो देश हैं, चाहे उसमें ब्रिटेन भी है, वो अपनी एनर्जी का लगभग 30, ये जो गैस की जो है गैस जो प्राप्त करते हैं उस गैस का लगभग 32% जो है वो रशिया से मंगाते हैं। इवन वहां पर आपको पता है कि यूरोप में ठंड पड़ती है तो अपने घरों को गर्म करने के लिए वो आग जलाते हैं, वो आग जलाने के लिए वो गैस जो मंगाते हैं वो रशिया से आती है। अब वहां पर हाल ऐसा हो गया कि वो आग तो आ रही, वो गैस तो आ रही है, लेकिन वो उसके रेट जो है वो बहुत ज़्यादा हाई हो गए हैं, क्योंकि 32% अपनी ऊर्जा का ये जो यूरोप के जो देश हैं वो रूस से गैस मंगवाते हैं। अब डेफिनेटली इससे प्रभाव तो पड़ेगा ही पड़ेगा। साथ ही साथ 2021 में एक रिपोर्ट जो आई थी उसमें बोला गया था तेल और गैस की बिक्री से जो रिवेन्यू जो प्राप्त हुआ था रूस को, वो अपनी कुल इनकम का लगभग 36% था। बोले तो भैया रूस ने हथियार भी बेचे होंगे दूसरे देशों को, और हथियार भी बेचे और भी कुछ प्रोडक्ट बेचे होंगे, उसमें तेल भी बेचा उसने, मतलब सारा कुछ बेचा। उसे सौ रुपये जो मिले थे, उसे सौ रुपये मिले थे, उस सौ रुपये में जो तेल और प्राकृतिक गैस है उसमें छत्तीस रुपये तो वो लेकर आए थे, बाकी समझ लो कितना रह गया सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर रुपये उसने हथियार बेचे होंगे या फिर और भी प्रोडक्ट बेचे होंगे, तो इन्होंने वहां पर तो बहुत ज़्यादा एक आप देखेंगे ना तो बहुत एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है तेल और जो प्राकृतिक गैस है रूस की इनकम के अंदर। क्लियर? अब समझो रूस और वैश्विक कच्चे तेल की कीमतों का प्रभाव पर क्या प्रभाव, इसका मतलब अगर आप इस पे सैंक्शन लगा रहे हैं तो क्या प्रभाव पड़ेगा। देखो जरा कि देखिए रूस 2021 में कच्चे तेल उत्पादकों में प्रतिदिन 7 मिलियन बैरल से अधिक निर्यात करता है, किया था। अब रूस अमेरिका जो है वो इसके ऊपर प्रतिबंध लगा रहा है, अगर प्रतिबंध लगा देता है, लग गए हैं समझो, और इसके ऊपर रूस के ऊपर कितना प्रभाव पड़ेगा, सिर्फ और सिर्फ 10%। भाई इतना सैंक्शन लगा दिया अमेरिका ने रूस के ऊपर, लेकिन तेल पे प्रभाव कितना बढ़ा भैया दस परसेंट, माने 100 लीटर तेल बिक रहा था, ऐसा समझो 100 लीटर तेल बिक रहा था भाई, अब जो है वो 10 लीटर नहीं बिकेगा, 90 लीटर बिक जाएगा, इतना प्रभाव पड़ेगा यहाँ पर। ऐसे देखा जाए तो कि सर बहुत कम है, अरे बहुत कम तो है, लेकिन इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा हो जाती है, प्रभाव तो पड़ेगा लेकिन इतना ज़्यादा इंपैक्ट नहीं करेगा रशिया के ऊपर। अच्छा, इसके अलावा दुनिया भर के सभी जो सहयोगी और भागीदार वर्तमान में जो अमेरिका का समर्थन कर रहे हैं, उन्होंने तो कहा है कि भैया हम जो है यहाँ पर प्रतिबंध लगाएंगे, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं लगा सकते क्योंकि हमारी जो ऊर्जा का बहुत ज़्यादा हिस्सा जो है वो हम रशिया से ले रहे हैं। इवन जो सहयोगी किसके हैं, अमेरिका के, लेकिन वो प्रतिबंध में शामिल होने के लिए स्थिति में है ही नहीं, उन्होंने साफ बोल दिया है। और यूके ने बात बोली है कि देखिए हम 2022 तक, 2022 के अंत तक जो है वो रूस से जो तेल मंगा रहे हैं या फिर ऑयल प्रोडक्ट मंगा रहे हैं वहां पर हम खत्म कर देंगे, लेकिन अभी नहीं कर सकते। ये बात बोली गई है बाकी के देशों के द्वारा जो भले ही अमेरिका का समर्थन कर रहे हो। इसके अलावा अब बात करूं कि देखो चलो यूरोप में मैं यूके को साइड में हटा दूं, जो बाकी यूरोप के जो देश बच गए और जो चीन है, अगर इन्होंने प्रतिबंध में हिस्सा नहीं लिया जो अमेरिका ने लगाया है, अगर इन्होंने कहा कि भैया हम तो आपकी मानते नहीं, हम तो हमारी इच्छा से चलेंगे, और ये भी ऑब्वियसली चलने वाले हैं क्योंकि अमेरिका भले ही वह अपने आप को दुनिया की सबसे बड़ी सुपर पावर के रूप में दिखाते हैं, अब वो कहे कि इस देश से तेल नहीं लेना, अभी वो कहेगा ईरान से तेल नहीं लेना, वो तो अपनी मर्जी से बोलता रहेगा, लेकिन भुगतना तो दूसरे देशों को पड़ता है ना। वो अपनी एनर्जी को कहाँ से लेकर आएंगे भाई, उनको भी अपने देश को चलाने के लिए बहुत सारा तेल की, प्राकृतिक गैस की जरूरत होती है, वो किससे लेके आएंगे? क्या अमेरिका पूरी कर देगा, एक लिमिट तक पूरी कर सकता है, लेकिन सभी देशों की तो पूरी नहीं करेगा। तो यहाँ पर देखो चीन तो डेफिनेटली वो तो कहेगा कि भैया मैं तो मंगाऊंगा, तो चीन जो है इस प्रतिबंध में शामिल होने वाला नहीं है। यूरोप के काफ़ी सारे देश जो हैं वो इस प्रतिबंध में शामिल नहीं होंगे। अब यहाँ पर प्रतिबंध में इसमें शामिल नहीं होंगे तो भाई यूरोप जो रूस की अर्थव्यवस्था पर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा, ये बात साफ है। भले ही आप प्रतिबंध लगा लो, सैंक्शन लगा लो, लेकिन रूस के ऊपर इसका ऊपर प्रभाव नहीं पड़ने वाला है। जो अब कैसे नहीं पड़ेगा समझो जरा, चीन जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा कच्चा तेल का आयातक है, एक्सपोर्ट आ, मतलब कि इंपोर्ट करता है ये अपने देश के अंदर तेल को, इतना ज़्यादा सबसे नंबर नंबर वन पे आता है। आ, हमारा जो देश है यानी भारत जो है वो थर्ड नंबर पे आता है, पहले नंबर पे कौन है? चीन है। अब यहाँ पर क्या है, और चीन जो है वो रूस से सबसे ज़्यादा खरीदता भी तेल है, मतलब सबसे बड़ा खरीदार कौन है रूस का तेल के मामले में, तो वो रू, रूस का कौन है? चीन है, इसका ध्यान रखना। अब देखो यहाँ पर एक OECD यूरोप है, इन्होंने बोला है कि इस, इस ये एक समूह है, इस समूह के अंदर जो भी देश है उन्होंने बोला है कि भैया हम जो है पूरे देश पूरी दुनिया के अंदर से जो तेल मंगाते हैं उस तेल में से 60% तेल तो रूस से आता है हमारे सामने। अगर आप बोलोगे प्रतिबंध लगाने को तो भैया ये तेल कौन देगा, यहाँ से प्रोवाइड कौन करवाएगा भाई? तो ये एक तरीके से इनके ऊपर प्रभाव पड़ने वाला है और डेफिनेटली ये चीज़ें ना है वो बंद नहीं करेंगे, ये मंगवाएंगे तेल को। अब वहाँ पर आप एक चीज़ समझो, पहले ही बाजार के अंदर तेल जो बाजार है उसमें कुछ ऐसे स्टैंडर्ड ला दिए गए हैं जिससे यूराल क्रूड, यूराल क्रूड क्या है, एक ब्रांड है, जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग बताया ना, एक ब्रांड ब्रांड करके एक हो गया, ब्रांड Crude Oil हो गया, एक यूराल Crude Oil हो गया, ये एक ब्रांड है ऑयल के, ये रशिया का है। तो ये जो यूराल क्रूड है, आपने जो तेल बाजार है इन्होंने कुछ ऐसे बेंचमार्क बेंचमार्क जो है वो स्थापित कर रखे हैं जिसके कारण यहाँ पर 1.5 मिलियन बैरल पर डे जो है इसका नुकसान हो रहा है। साथ ही साथ जो रिफाइंड ऑयल है जिसमें 1 मिलियन बैरल पर डे उसका नुकसान हो रहा है। ऑलरेडी तो आप नुकसान करके ही बैठे हो। अब यहाँ पर यूराल क्रूड रूस के कच्चे तेल का सबसे एक आम निर्यातक ग्रेड है, एक तरीके से समझो एक ब्रांड है ये जो है वहां पर जो यूरोप के देशों द्वारा मंगाया जाने वाला एक कॉमन तेल है यहाँ पर। क्लियर। इसके बारे में बात करेंगे अब कि भारत के ऊपर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। देखो भारत जो है, देखिए पहले नंबर पे ऐसे समझो कि दुनिया में सबसे ज़्यादा तेल को कौन मंगाने वाला है, तो चीन जो है वो सबसे ज़्यादा खरीदार करता है रूस से, और चीन सबसे बड़ा एक्सपोर्टर इंपोर्टर है दुनिया में। अब देखो भारत जो है वो अमेरिका चीन के बाद तीसरे नंबर पे आता है, 5.5 मिलियन बैरल प्रतिदिन के साथ दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा तेल उपभोक्ता है भारत। और देश में, भारत देश के अंदर हर साल 3 से लेके 4% दर से मांग बढ़ रही है तेल की। अगर इस हिसाब से स्पीड बढ़ती रहेगी तो आने वाले 10 साल के अंदर भारत, आज देखिए ये कितना है 5.5 मिलियन, ये बढ़कर 10 साल में कितना हो जाएगा 7 मिलियन, 7 मिलियन यानी 70 लाख बैरल की खपत करेगा हर दिन के अंदर। ये भारत की, ये बोला गया है कि अगर जो स्पीड बढ़ रही है, डेफिनेटली आने वाला टाइम जो है वो एनर्जी के ऊपर, यानी कि हम ट्रांसफर कर चुके होंगे इलेक्ट्रिसिटी के ऊपर। जैसे कि मैंने आपको बताया है फ्यूल सेल इलेक्ट्रिक व्हीकल आ रहा है भारत के अंदर, हाइड्रोजन से चलने वाले एक तरीके से इलेक्ट्रिक व्हीकल के ऊपर काम चल रहा है, पीएलआई स्कीम चला दी गई है जिसके अंदर फोर्ड कंपनी को बुलाया जा रहा है और भी बहुत सारी कंपनी आ रही हैं। लेकिन यहाँ पर एक अनुमान बताया जा रहा है कि अगर ऐसे ही चलेगा तो आने वाले टाइम में कितना ज़्यादा हमें तेल मंगाना पड़ेगा। और हम देखो भारत जो है वो 85%, भाई 15% भारत जो है अपने आप प्रोड्यूस कर लेते हैं, लेकिन 85% तो हम खुद जो है वो बाहर से मंगाते हैं और 40 देशों से जो है हम इंपोर्ट करते हैं तेल को। अब इससे ये चीज़ सब स्पष्ट हो रही है कि भारत के अंदर आप महंगाई बढ़ रहे हैं तो महंगाई का बढ़ने का सबसे बड़ा रीज़न तो ये तेल ही होता है, क्योंकि हम इतने ज़्यादा डिपेंडेबल हैं तेल के ऊपर, 40 देशों से मंगाते हैं। और ये 40 देश कौन कौन से, जो मध्य पूर्व के अंदर आते हैं और अमेरिका आता है। हम रूस से कितना मंगाते हैं? रूस से डेफिनेटली हम कम मंगाते हैं, सिर्फ और सिर्फ दो परसेंट ही, दो परसेंट मंगाते हैं, Crude Oil मंगाते हैं जिसको हम रिफाइन करते हैं और फिर उसको पेट्रोलियम उत्पादों में हम कन्वर्ट कर लेते हैं। हालांकि हम कम मंगाते हैं लेकिन तेल की कीमतें तो ऑलरेडी बढ़ रही हैं, जिससे भारत के ऊपर इसका एक चिंतित प्रभाव आ रहा है, डेफिनेटली पड़ रहा है। जैसे कि अभी थोड़े दिन पहले डीजल के अंदर पच्चीस रुपये बढ़ाए गए हैं, पच्चीस रुपये बढ़ाए गए हैं। वो पच्चीस रुपये बल्क में जो आ, तेल को खरीदते हैं ना, वो हज़ार दो हज़ार लीटर जो खरीदने वाले हैं वो अब जो है वो पच्चीस रुपये एक्स्ट्रा देंगे जब ये तेल खरीदेंगे। आम लोगों के लिए नहीं है, जो गाड़ी के अंदर तेल भरवाते हैं उनके लिए नहीं है। अब इससे प्रभाव डेफिनेटली पड़ता है। देखिए कहीं ना कहीं जैसे रेलवे होगी, रेलवे बहुत ज़्यादा तेल खरीदता है तो अब वो तेल खरीदेगा तो पच्चीस रुपये दाम बढ़े हुए उसको मिलेगा, तो अब बढ़ा हुआ मिलेगा तो डेफिनेटली वो प्राइस तो डेफिनेटली बढ़ाएगा, तो इससे फ़र्क पड़ता है यहाँ पर। अब देखो आगे की राह क्या है। देखिए वर्तमान में तेल की कीमतें तेज़ी से बढ़ रही हैं क्योंकि दुनिया भर के जो निवेशक हैं वो अमेरिकी फेडरल रिजर्व के नतीजों का इंतजार कर रहे हैं। अमेरिकी फेडरल रिजर्व क्या है, एक तरीके से समझो ये अपनी ब्याज की जो इंटरेस्ट रेट है, इंटरेस्ट रेट होती है वो बढ़ाने वाला है। सभी लोगों को उम्मीद है कि जो अमेरिका के जो फेडरल रिजर्व है वो अपनी इंटरेस्ट रेट वो बढ़ाएगा। अगर इंटरेस्ट रेट जो बढ़ा दी गई तो यहाँ पर जो डॉलर है वो मजबूत हो जाएगा। डॉलर मजबूत होते ही भारत का जो रुपया वो कमज़ोर होगा। भारत का रुपया कमज़ोर होते ही हमारे यहाँ पर जो हम इंपोर्ट कर रहे हैं चीज़ों को वो महंगी होने लग जाएंगी, हमारे लिए तेल खरीदना महंगा होने लग जाएगा। तो डेफिनेटली देखो कहीं ना कहीं हो भी रहा है, हम हम आज की डेट में देख रहे हैं। साथ ही साथ आप देख रहे हो कि चीन के अंदर आपने देखा कि वहाँ पर कोरोना के मामले फिर से आने लग गए हैं और चीन के ऊपर भी काफ़ी जगह, चीन के चीन अपने देश में ही काफ़ी जगह पर लॉकडाउन लगा के बैठा हुआ है। तो यहाँ पर काफ़ी सारे जो इन्वेस्टर हैं इस चीज़ के ऊपर नज़र रखे भी बैठे हैं कि चीन जो है वो क्या वहाँ पर करवट होने वाली है, आ, कैसे वो लॉकडाउन को ढील देगा नहीं देगा, या फिर कैसे चीज़ों को वो सुधारेगा। क्लियर। और भारत जैसे मैंने कहा विश्व का सबसे बड़ा ऊर्जा का ऊर्जा की खपत और ऊर्जा आयात करने वाला देश है। अब यहाँ पर देखो वेनेजुएला और ईरान से कच्चे तेल की आपूर्ति फिर से शुरू हो गई है और साथ ही साथ ओपेक प्लस देशों से ये उम्मीद की जा रही है कि वो अब अपना उत्पादन बढ़ाएंगे, जिससे जो है वो तेल की कीमतों को कम किया जा सके, इसमें मदद मिले। अब क्योंकि ऑलरेडी तेल जो है वो काफ़ी ज़्यादा महंगा चल रहा है, तो उम्मीद की जा रही है कि जो देश हैं जिन ये जो ओपेक प्लस नेशन है ये अपने तेल की कीमत उत्पादन प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। डेफिनेटली अगर प्रोडक्शन बढ़ेगी तो वहाँ पर प्राइस के अंदर कमी आएगी। अब गैर पारंपरिक आपूर्ति कर आपूर्तिकर्ता देशों में देशों से ईंधन को स्थानांतरित करने हेतु आवश्यक बीमा, माल ढुलाई जैसे पहलुओं पर विचार करने के बाद रियायती कीमतों पर कच्चे तेल को बेचने से बेचने के रूस के प्रस्ताव को भी मूल्यांकन करेगा। क्योंकि रूस ने अभी कहा है भारत को कि हम आपको तेल देंगे डिस्काउंटेड प्राइसेस के ऊपर, और भारत ने कहा है कि डेफिनेटली हम इसके ऊपर विचार करने वाले हैं। और जैसे कि अमेरिका सैंक्शन पे सैंक्शन लगाया जा रहा है, लेकिन भारत भाई कहीं ना कहीं एक तरीके से पलड़ा जो एक तरीके से हम झुकाव जो दिखा रहा है भारत, वो रूस की तरफ झुका दिखा रहा है, जिससे तिलमिला गया है अमेरिका। और अभी जैसे अमेरिका के जो प्रेसिडेंट है जो बाइडेन, उन्होंने कहा है कि हमें तो समझ नहीं आ रहा है कि भारत किसकी साइड है, क्योंकि वो थोड़ा शेकी टाइप का है, अपने भाषण में बोला है। भाई शेकी टाइप का इसलिए बोला गया क्योंकि भारत एक तरीके से क्वाड मीटिंग में बैठता है और क्वाड मीटिंग में बैठने के बावजूद भी अमेरिका को कह देता है कि भैया हम तो यूएन के चार्टर के अकॉर्डिंग चलेंगे, जिसमें बोला गया है कि आपस में डिप्लोमेटिक तौर पर बैठ के अपनी बात को सुलझाइए, हम रशिया के ऊपर कुछ भी टिप्पणी करने से मना कर देते हैं, वहाँ वोटिंग करने से मना कर देते हैं। तो इससे चीन जो है वो थोड़ा, चीन क्या अमेरिका जो थोड़ा तिलमिलाया हुआ है। तो उम्मीद करता हूँ कि आज का ये जो लेक्चर आप लोगों को समझ में आया होगा कि प्राइस का क्या प्रभाव पड़ने वाला है आने वाले टाइम में। डेफिनेटली कुछ चीज़ों के ऊपर तो प्रभाव पड़ेगा। और पसंद आया तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, और पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता ही चुका हूँ कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर आप वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। और शेयर कर दीजिए वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank.